ये बात उस वक्त की है, जब शिफ पारवती का विवा हुआ था, ये दुनिया का सबसे पहला प्रेम विवा था, इसलिए इस विवा में भी थोड़ी बहुत अर्चने आई थी, पहले तो देवी पारवती के माता पिता विवा के लिए बिल्कुल भी राजी नहीं थे, लेकि को होशाता है, पुतरी, ये विवा नहीं हो सकता, लेकिन क्यों मा, महादेव का रूप देखा है, हाँ, अत्यंत मोहक, ऐसे रूप को तुम मोहक रूप कहती हो, अगर मुझे पता होता कि मेरे होने वाले जमाता, ऐसे विक्राल, भीभत्स व्यक्तित्व के होंगे, तो मैं क कभी इस विवा को सैमती नहीं देती पारवती, सोचो, अगर शिव ऐसे है, तो कैलाश पे उनकी जीवन शेली कैसी होगी, और उनके वो भूत पिशाच, जिनके साथ वो रहते हैं, वो तो कैसे कैसे होंगे, तो महल की राजकुमारी, उस कैलाश पे कैसे रहोगी, कीवल उन मैं उनसे बात करूंगी, किन्तु विवा से पूर्फ, तुम उनसे प्रतेक्ष नहीं मिल सकती, मुझे ग्यात है मा, मैं उनने प्रतेक्ष नहीं मिलूंगी, देवी पारवती महादेव से मिलने कक्ष में चाती है, वहां दोनों के बीच एक सफेद परदा है, ताकि वो एक दूसरे को देखना पाएं, पारवती, यह हमारे बीच परदा कैसा? विवा से पूर्फ, हम आपसे प्रतेक्ष नहीं मिल सकते, लेकिन क्यों? इसमें अनुचित क्या है? यह सांसारिक नियम है महादेव, आप बहुत भोले हैं, इसलिए इन सबसे अन्भिग्ये हैं, और इस इस रूप में क्या खराबी है? मैं जैसा हूँ, वैसा ही उनके सामने प्रस्तुत हुआ हूँ, और मैं तो सदै भी ऐसा हूँ, और ऐसा ही रहूँगा, और तुमने भी मेरे इसी रूप से प्रेम किया है ना? तो मैं तुम्हें पाने के लिए ऐसा रूप क्यों धाराण जैसा मैं हूँ ही नहीं? पारवती, शारेरिक रूप को देखकर तुम्हारी मा मेरे मानसिक रूप का प्रतेक्षी करार कैसे कर सकती है? ये शारेरिक रूप तो नश्वर है, समय के साथ धल जाएगा, लेकिन मानसिक सौंदर शाश्वत है, वो सदैव रहेगा, पारवती ज हम नहीं समझा सकते, आपका तो मुझे हर रूप रंग और ठंग पसंद है, लेकिन मा तो ये सब नहीं समझेंगी ना? महादेव, आपको ये कत्यन मोहक रूप धारण करना होगा, नहीं तो हमारा मिलन असंभव है, लेकिन मेरे लिए, किन्तु मैं रहा वैरागी, मुझे कै इसे पता कि विवा के लिए कैसे तयार होते हैं, कभी विश्नुजी प्रकट होते हैं, मैं हूना, मैं खुद अपने हाथों से आपको अलंकृत कर, आपका दिव विश्रंगार करूँगा, फिर मैनावती आपके ऐसे अत्यनत मोहक रूप को देखकर, आपको अपने जमाता क आपके रूप में सुईकार अवश्य करेंगी, आपका ये रूप मेरे सारे सुन्दर अफ्तार से भी अधिक सुन्दर होगा, और ये जगत में आपका दिव विरूप चंदर शेखर के नाम से जाना जाएगा, धन्यवाद नारायान, विश्नुजी शिव जी को अपने साथ एक कक्ष में ले जाते हैं और उनको अपने हातों से आलेंकरित करते हैं, लीजे आपका श्रंगार हो गया, अब आप वापस बारात लेकर रानी मैनावती के सामने जा सकते हैं, अब कोई विख्ण नहीं आई की, शिव जी अपना त्रिशूल और डमरू उठाते हैं, अरे नहीं महादेव, आपको इनके बिना ही जाना होगा, लेकिन देवी पारवती के लिए उचित है, कदाचित इसे ही प्रेम कहते हैं, जिसको पाने के लिए कुछ भी करना पड़ता है, अपनी प्रीव वस्तू का त्याग भी, उचित कहा अपने महादेव, शिव जी वहां से म मक्ष जाते हैं, मैनावती अपने होने वाले जमाता का ऐसा अलोक एक रूप देखकर बहुत खुश हो जाती हैं, अब तो आप विवा के लिए मदा नहीं करेंगी ना मा? बिलकुल नहीं, आप जैसे जमाता पाकर मैं तो धन्ने हो गई महादेव, मैं इस विवा को सहश अनुमती देती हूँ तो इस तरह महादेव, चंदर शेकर के नाम से भी जाने जाते हैं, और जिस रात शेव पारवती का विवा हुआ, उस रात को शेवरात्री कहते हैं